तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आप सिर्फ एक मिनिट में अगर copyright चैनल दो सकते हैं को आजे बढाते हैं सरे तो दोक Джamatu को सबसे पहले क्या करना है गूगलन कर लेना है यह मैंने गूगल को ओपन गिया और यह यहां आपने जो भी प्रोफाइल पिक्चर लगा रखिए यहां कॉर्णर में उपर वाली साइड में राइट हैंड्साइड में यहां पे दिख रहा है is पर किलिक कर देना है यहां जैसे आप कुलिक करेंगे आपका जीमेल आईडी आ जाएगा और यहां पे फ्रेंट्स आज परसनल इन्फॉमेशन और उसके बाद यहां data recovery, data and privacy, security और इधर पता नहीं क्या-क्या मिल जाता है लेकिन हमें जाना है security में, security पर एक बार click करेंगे और यहां काफी कुछ हमें मिल जाता है नीचे तक यहां से आप अपनी Gmail को काफी secure कर सकते हैं लेकिन मैं सिर्फ यहीं बतान टीप्स और रिशेंट सिक्योरिटी एक्टिविटी इसाइन टू गूगल प्सक्यां अब यह देखिए यहां पर आगया है फास वर्ड इसीक पर क क्लिक कर देना है यहां जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहां देखिए एक सेकंड का दो सेकंड का टाइम लेगा अभी कुछ इस तरह का इंटरफेस आया है यहां पर तो यहां मेरा इमेल दिया गया है तो continue first verification that use its you और यहां पर password मांग रहा है लेकिन password friends मैं नहीं दूँगा यहां आपको बताने वाला हूं आप password कैसे change करेंगे यहां मिल जाएगा forget password तो forget password पर आप क्लिक करेंगे और forget password पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहां continue करेंगे continue करने के बाद यहां आप से पूछ रहा है यूज पैटन तो यहां पे friends pattern मैं अपने mobile का डालूँगा और यहां से continue कर दूँगा और दिखिए मैंने पैटन डाला continue किया उसके बाद यह देखिए new password यहां पर मैं कोई भी एक password डाल देता हूं यहां से मैं video को थोड़ा skip करूंगा और यहां एक password बना के डाल देता हूं तो यहां देखिए मैंने new password डाल दिया अब यहां पर मुझे वही password confirm डालना है तो confirm password डाल के आपको फिर दिखाता हूं वीडियो को करता हूं इसकी और friends यहां पर मैंने confirm password भी डाल दिया आप change password पर किलिक करूंगा और यहां पर देखिए friends यहां दिखा रहा है please choose a stronger यानि कि थोड़ा मुझे strong करना पड़ेगा इस password को तो यहां थोड़ा strong कर देता हूं और यह देखिए friends मैंने password चेंज कर दिया है यहां पर change password पर जैसे ही क्लिक किया यहां get started पर किलिक किया और मेरा password यहां चेंज हो गया है तो देखिए दोस्तों कितना आसान था password चेंज करना ऐसे करके आप अपने mobile का password चेंज कर सकते हैं तो friends वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना और चैनल को जरूर सा धन्यवार दोस्तों वीडियो आपने पूरा देखा